JoSAA Counseling में अगर आप जो है वो OBC category से बिलोंग करते हो, OBC NCL से, तो आपको जो है वो reservation के लिए आपका certificate फर्स्ट अप्रैल 2024 के बाद बना होना चाहिए। आप जो है वो ये JoSAA के ऑफिशियल website पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे अगर आप इन्फॉर्मेशन आओगे और बिजनेस रूल्स में आओगे तो आप एक पीडीएफ डाउनलोड होगा। उस पीडीएफ को अगर आप ध्यान से पढ़ोगे, पेज नंबर जैसे यहाँ 95 है तो यहाँ लिखा हुआ है in case of OBC NCL और general EWS category the certificate must be issued on और after first April 2024। ये जो है वो NIT+ System के लिए लिखा गया हुआ है, लेकिन IIT के लिए भी ये 100% वैलिड है। तो अगर आपका certificate पुराना है तो आपको जो है वो न्यू certificate बनवा लेना होगा ताकि आपको ड्यूरिंग कोर्स ऑफ काउंसलिंग कोई भी प्रॉब्लम ना हो। अब यहाँ पे देखो कि जो काउंसलिंग है उसमें आपको जो है वो ये certificate का फॉर्मेट भी दिया गया हुआ है। जैसे ये जो ऑफिशियल website है इसमें certificate फॉर्मेट पे अगर आप आओगे तो आपको जो है वो यहाँ पे लिस्ट ऑफ सर्टिफिकेट्स दिखाई देंगे। इसमें आप जो है वो फॉर्म OBC NCL वाले पे टैप करोगे तो आप जो है वो पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी और ये एक पेज का पीडीएफ है। मीन्स आपको certificate कुछ ऐसे ही एक पेज के पीडीएफ पे बनवा के ले जाना है, एक पेज पे बनवा के ले जाना है। अगर आपका certificate पहले से बना हुआ है तो इस certificate के फॉर्मेट से आप मैच कर लो कि आपका certificate मैच कर रहा है या नहीं। अगर नहीं कर रहा है तो आप जो है वो अपना certificate फिर से बनवा लो। और यहाँ पे देखो कि फॉर्म ऑफ certificate जो है वो ये अप्लाइंग फॉर एडमिशन लिखा हुआ है। ओके, तो आप अपना certificate में देख लेना कि ये अप्लाइंग फॉर एडमिशन है या फिर अप्लाइंग फॉर पोस्ट है, क्योंकि जो एडमिशन वाला होता है उसमें एडमिशन लिखा रहता है और जो जॉब वाला होता है उसमें अप्लाइंग फॉर द पोस्ट लिखा रहता है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना होगा। और यहाँ पे जो certificate है वो आपका फर्स्ट अप्रैल के बाद बना होना चाहिए, 2024 के बाद। और जो मिनिमम जो है वो तहसीलदार रैंक के ऑफिसर से बना होना चाहिए। यहाँ पे देखो revenue officer not below the rank of tehsildar, आपका certificate जो है वो तहसीलदार के रैंक के नीचे का नहीं बना होना चाहिए। अगर आपको अगर क्वेरी है कि OBC certificate कैसे बनता है तो उसके रिगार्डिंग मैंने एक बहुत ही डिटेल वीडियो बना दिया है, तो उस वीडियो को आप चाहे तो देख सकते हो। उसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। एक पॉइंट और कि यहाँ पे जो है वो आपका जो certificate है उसका लैंग्वेज आपको इंग्लिश में रखना है या फिर हिंदी में रखना है। अगर आपका certificate किसी अदर लैंग्वेज में है तो उसको आप जो है वो ट्रांसक्रिप्ट करवा लो। यहाँ पे जो है वो JoSAA के ये बिजनेस रूल्स में लिखा गया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हो कि अगर आपका certificate इंग्लिश या हिंदी में नहीं है तो उसे आप इंग्लिश या हिंदी में करवा लो ताकि आपको बाद में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। सो आई होप कि आपको जो है ये इसके रिगार्डिंग जो जानकारी थी वो मैंने दी। और क्रीमी लेयर मतलब आपको मैंने बेसिक डिफरेंस बता देता हूँ कि जैसे अगर आपकी फैमिली इनकम एट लाख से कम होती है तो फिर आपको नॉन क्रीमी लेयर बोला जाता है, और अगर आपकी फैमिली इनकम एट लाख से ज़्यादा होती है एनुअली तो फिर आपको क्रीमी लेयर बोला जाता है। सो आई होप कि इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया। अगर आपको और भी क्वेरी होती है तो आप जो है वो एक मैंने टेलीग्राम पे ग्रुप बनाया हुआ है, यहाँ JoSAA and CSAB करके, इसमें अराउंड टू थाउजेंड स्टूडेंट्स हैं, तो आप जो है वो इसमें अपनी क्वेरी पूछ सकते हो। और इसमें जो है वो बहुत सारे स्टूडेंट्स अपने अपने डाउट्स पूछते रहते हैं और उनका सॉल्यूशन भी वो आपस में भी बात करते हैं। सो आप जो है वो इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ से आप जो है वो ज्वाइन कर लेना, तो ताकि आपको जो भी कोई क्वेरी हो क्वेरी होगी तो आप इसका इसमें जो है वो अपने डाउट्स पूछ सकते हो।
और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहूँगा कि अगर आप जो है वो स्टूडेंट हो या फिर वर्किंग प्रोफेशनल हो तो आप जो है वो आचार्य प्रशांत की वीडियोस देख सकते हो, काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल होगी। और अगर आपके लाइफ में भी प्रॉब्लम्स है और अगर आप उसको सटीक सॉल्यूशन नहीं मिल पा रहा है तो आप इनके वीडियोस देख के आपको काफ़ी क्लैरिटी आएगी। आप इनके ऐप पे भी जा सकते हो, आचार्य प्रशांत ऐप जो है वो गूगल प्ले स्टोर में आप देखोगे तो आपको मिल जाएगा। इनके चैनल पर आप देखोगे तो लगभग जो है वो चार करोड़ से ज़्यादा लोग जो है वो जुड़ चुके हैं और इनकी जो वीडियोज़ होती है वो डे टू डे लाइफ से रिलेटेड होती है, जो कि काफ़ी जो है वो आपको इंसाइटफुल एजुकेशन यहाँ पे मिलता है। तो आप जो है वो इनकी वीडियोस और ऐप को एक बार ज़रूर देखना, नाम याद जरूर कर लो, आचार्य प्रशांत।